नमस्ते दोस्तों रिखार रसोय उत्राखंडी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम बनाना सीखेंगे प्रेसर कुकर में आसान तरीके से गाजर का हलुआ गाजर का हलुआ बनाने के लिए मैंने ले लिया था एक किलो गाजर अच्छे से रेट कलर के उनको गाजर के लिए अच्छे से बूनना है लगबग 5 मिनट तक बूनते जाना और गैस की आज अबी में कम कर जूँगी रेटे बूनते जाना है जब यँ एक दम से पकग जाए मूर्चा के कम हो जाए तब इसमें हम आगगी पर क्रिया शुरू करेंगे और ये देखे मैं अच्छे से गुमा लोंगी अच्छे से डालेंगे हम दूद, दूद जादा नहीं लगता गाजर के हलुए में, लगबख एक गिलास दूद से हो जाएगा, यह जादा गाजर है, लगबख एक किलो के करीबी गाजर है, अभी मैं इसमें दूद डालूंगी और चीनी डालूंगी, और यह गाजर का हलुआ बनाना बह अभी मैंने इसमें डखकन रख दिया थोड़ा सा डब दूंगी दीरे दीरे आंच में पकेगा लगबग 5-7 मिनटी से ऐसे ही पकाना है अभी देखिए यह पक चुका है थोड़ा सा आदा तो यह पक चुका है एसे ही बिना प्रेसर कूकर के सिट्टी लगाई ऐसे पकाना है लगबग इसको भून देना है थोड़ा सा गल जाए तब इसको अच्छे से गुमा गुमू के इसको थोड़ा सा गोट के और देखिए यह मैं डालने हूं अभी इसमें दूद लगबग एक गिलास में दूद ले लिया एक पाव दूद है यह इसको मैं डाल दूँगी डाल पसंद करते हैं खाना मीठे को देखिए मैं लगबग एक कटोरी चोटी सी कटोरी है यह चीनी डाल दिया मैंने इसमें चीनी डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लेना है और बाद में आप जब यह पक जाए काजू बदम जो भी है आपके पास है नारियल वो डाल सकते ह इसे ही सिंपल सा भी आप खा सकते हैं और इसमें चाओ तो खोया भी डालते हैं लेकिन मेरे पास अभी खोया भी है तो मैं सिंपल सा गाजर का हलवा बना रही हूँ जो सभी लोग बना सकते हैं तो कि सभी के पास इतनी सारी चीज़ें उबलब्द नहीं होती है गर पे तो ह जैसे चाय वैसे खा सकते हूं मैं भी सिंपल साई बना रही हूं और देखे यह पके तैयार हो गया सिर्फ एक सीटीस में लगानी है और मैं भी आपको दिखा रही हूं इस सर्व करके थोड़ा सा दुआ दुआ हो गया है यहां पे यह प्रेसर कुकर खोलने से मैंने पकने के पाँच मिनट बाद यह प्रेसर कुकर खोला है तब ही थोड़ा सा दुआ दिख रहा है और यह रात का समय है दोस्तों मेरी रोटियां भी बन रही है तो मैं आपको दिखा रही हूं कैसा बना है यह और देखिए यह एकदम थोड़ा सा गिला गिला बना है दूद अभी इस में है और ऐसे ही यह अच्छा होता है खाने में आप चाओ तो इसको थोड़ा सा दूद प्रेसर कुकर का डखन खोल के सुका भी सकते हो लेकिन ऐसी अच्छा लगता है तो हमको तो ऐसी अच्छा लगता है दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज चैनल को सब्सक्राब और वीडियो को लाइक कर देना